हेलो फ्रेंड्स, आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी में lucent. ठीक है, lucent के बारे में हम पढ़ेंगे। lucent में हम पढ़ेंगे, ये आपकी कौन सी क्लास है? ये आपकी भाग तीन, भाग तेरह, सॉरी, lucent. ठीक है, lucent में हम पढ़ेंगे बौद्ध धर्म के अष्टांग मार्ग। ठीक है, बौद्ध धर्म के अष्टांग मार्गों के बारे में पढ़ेंगे, बौद्ध धर्म के जीवन की घटनाएं, ठीक है, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, ठीक है, बौद्ध धर्म के जीवन की घटनाएं, ठीक है, किसके? गौतम बुद्ध के, गौतम बुद्ध के जीवन की घटनाएं। ठीक है, गौतम बुद्ध के जीवन की घटनाएं, इन घटनाओं में निम्न निम्न घटनाएं शामिल है। नंबर एक, दो, तीन, चार। ठीक है, इसमें चार घटनाएं शामिल है। महापरिवर्णी निवारण, धर्मचक्र प्रवर्तक, संबोधित। ठीक है, और नंबर एक क्या है? महावीर निष्कर्षण। ठीक है, ये बुद्ध के जीवन की क्या है? चार घटना में से चार घटनाएं हैं जिनको शामिल किया गया। गृह त्याग की घटना, गृह त्याग की घटना को क्या किया गया? महावीर निष्कर्षणी, निष्क्रमणी। ठीक है, ये गृह त्याग की क्या थी? गृह त्याग की घटना। ठीक है, किसके? गौतम बुद्ध के गृह त्याग की घटना को क्या कहा गया? महावीर निष्कर्षणी। ठीक है, हाँ, महानिष्कर्ष निक्रमणी, निष्क्रमण, ठीक है, कहा गया। संबोधित, संबोधि, संबोधि, इसको ज्ञान प्राप्ति घटनाओं क्या कहा गया? ज्ञान प्राप्ति की घटना। ठीक है, धर्मचक्र प्रवर्तक, इसको उपदेश देने की घटना, उपदेश देने की घटना। ठीक है, इसको कहा गया धर्मचक्र प्रवर्तक। महापरिनिवारण, ठीक है, इसको कहा गया निवारण, मतलब उनकी मृत्यु की घटना को कहा गया। ठीक है, ये गौतम बुद्ध के जीवन की क्या थी? चार घटनाएं थी। ठीक है, जो उसको जिसको बताया गया। ठीक है, गौतम बुद्ध के जीवन की चार घटनाएं थी जिनको बताया गया, ठीक है। क्या घटनाएं थी? महावीर निष्कर्ष, जिस गृह त्याग की घटना, ज्ञान प्राप्ति की घटना, उपदेश देने की घटना और निवारण मतलब मृत्यु की घटना है। ये गौतम बुद्ध की मृत्यु की घटना के क्या क्या कहा गया? धर्म परिनिवारण, ठीक है। इन घटनाओं को धर्म धर्म परिनिवारण के नाम से जाना गया। किसके? गौतम बुद्ध की मृत्यु को। उपदेश देने की घटनाओं क्या क्या? महाचक्र, धर्म चक्र प्रवर्तक, ठीक है। और किसके संबोधित, इसको ज्ञान प्राप्ति की घटना को बताया गया, ठीक है। बुद्ध के जीवन के चार स्थल, किसके? बुद्ध के जीवन के चार स्थल, ठीक है। बुद्ध के जीवन के चार स्थल, ठीक है, जिनके बारे में बताया जाता है। बुद्ध के जीवन के चार स्थल, पहले कौन, सबसे पहला स्थल था लुम्बिनी, लुम्बिनी, ठीक है। यह क्या हुआ था? बुद्ध का क्या हुआ था? बुद्ध, गौतम बुद्ध का क्या हुआ था? जन्म हुआ था, ठीक है। ये इनके जीवन की चार स्थल हैं जिनके बारे में बताया, जन्म हुआ था यहाँ पे, ठीक है। बोध गया, बोध गया, ठीक है। यहाँ क्या हुआ था? गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति, ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ठीक है। बोध गया में ज्ञान की प्राप्ति। सारनाथ, ठीक है, इन्होंने क्या यहाँ पे क्या किया था? यह प्रथम प्रथम धर्म उपदेश दिया था, ठीक है। प्रथम धर्म उपदेश दिया था इन्होंने, ठीक है। और चौथा क्या है? कुशीनगर, कुशीनगर, जहां पर क्या किया था बुद्ध ने अपनी मृत्यु मतलब अपने प्राण त्यागे थे, ठीक है। कहाँ पे? कुशीनगर में क्या त्यागे थे? अपने प्राण त्यागे थे। गौतम बुद्ध ने क्या किए थे? कुशीनगर में अपने प्राण त्यागे थे, ठीक है। इनके बुद्ध के जीवन की चार घटना, चार मतलब स्थानों के बारे में ही बता दिया जो कि इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और अब बुद्ध के जीवन के बारे में क्या बताएंगे? बुद्ध के जीवन पांच बुद्ध, ठीक है, ठीक है, पंच बुद्ध, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे? पांच बुद्ध, पंच बुद्ध, पांच बुद्ध, ठीक है। ये पूछा गया कि पांच बुद्ध कौन कौन से हैं, ठीक है। पांच बुद्धों के नाम बताइए, ठीक है। पांच बुद्ध कौन कौन से हैं? नंबर एक कुछ नंद, ठीक है, कुछ नंद, ठीक है, कुकुछु, कु कु नंद, ठीक है। कनक भंजक, कनक भंजन, ठीक है। ये पांच हम पंच पांच बुद्ध के नाम से जाना जाता है। कश्यप, ठीक है, ये हुए तीसरे। चौथे हैं शाक्य मुनि, ठीक है, गौतम बुद्ध, ठीक है। पांचवें कौन है? मैत्रेय, ये कौन है? भावी बुद्ध, भावी बुद्ध। और एक स्टार बना के लिख लेना, अंतिम बुद्ध कौन होंगे? अंतिम बुद्ध, ठीक है, सामंत भद्रा, ये क्या होंगे? अंतिम बुद्ध होंगे, ठीक है। ये सामंत भद्रा क्या होंगे? अंतिम बुद्ध होंगे, ये चीज बताया गया, ठीक है। पांच पांच बुद्धों के बारे में बताया गया, ठीक है। अब बुद्ध धर्म के बारे में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ लेते हैं, ठीक है। बुद्ध धर्म के बारे में जो भी दी गई हैं चीज़ें उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। ठीक है, बुद्ध धर्म की सबसे पवित्र दिशा, ठीक है, बुद्ध धर्म की क्या है? सबसे पवित्र दिशा, बुद्ध धर्म में पवित्र दिशा, ठीक है। बुद्ध धर्म में कौन सी पवित्र दिशा, कौन सी दिशा को बुद्ध धर्म में पवित्र दिशा माना गया? बुद्ध धर्म में, बुद्ध धर्म में कौन सी दिशा को पवित्र दिशा माना गया? बुद्ध धर्म में दक्षिण दिशा को, ठीक है। किसको? दक्षिण दिशा को, किसको? दक्षिण दिशा को सबसे पवित्र दिशा माना गया बुद्ध धर्म में, ठीक है। बुद्ध धर्म का प्रचार किस भाषा में हुआ? प्रचार, प्रचार किस भाषा में हुआ? बुद्ध धर्म का प्रचार किस भाषा में हुआ? बुद्ध धर्म का प्रचार पाली, पाली भाषा में हुआ, ठीक है। बुद्ध धर्म का प्रचार किस भाषा में? बुद्ध धर्म का प्रचार हुआ पाली भाषा में हुआ, ठीक है। बुद्ध धर्म में निवारण मतलब मृत्यु, ठीक है, इसका अर्थ क्या है? इसमें निवारण शब्द का प्रयोग किया गया, निवारण, ठीक है, इसका अर्थ क्या है? बुद्ध धर्म में पूछा गया कि इसका अर्थ क्या है। निवारण शब्द का अर्थ है दीपक का बुझ जाना, ठीक है, दीपक का बुझ जाना, ठीक है। यह बताया गया कि दीपक का बुझ जाना, निवारण शब्द का अर्थ है दीपक का बुझ जाना, ठीक है, निवारण शब्द का अर्थ है दीपक का बुझ जाना और जीवन मरण के चक्र से मुक्त हो जाना, ठीक है। इसका भी अर्थ एक और अर्थ है कि निवारण शब्द का एक और अर्थ है क्या? जीवन मरण के चक्र से मुक्त हो जाना।
जन्म और मृत्यु के चक्र से क्या हो जाना, मुक्त हो जाना, निर्वाण शब्द का एक और अर्थ है, ठीक है। बौद्ध धर्म में क्या था, ये लोग किस पे, पुनर्जन्म पर क्या था, विश्वास। पुनर्जन्म पर क्या है, इन्हें विश्वास है कि पुनर्जन्म होता है, ठीक है। किसको, बौद्ध धर्म में पुनर्जन्म पर क्या है, विश्वास रखते हैं, ठीक है। ये तो हो गया खत्म। अब इसमें बुद्ध धर्म के बारे में एक चीज और पढ़ते हैं, ठीक है। बुद्ध धर्म इतने विस्तार से कोई भी नहीं बताएगा, ठीक है। बुद्ध धर्म के बारे में एक चीज और पढ़ते हैं, इसमें पढ़ेंगे बुद्ध के दस शिला, दस सील, ठीक है, दस सील के बारे में पढ़ेंगे। किसके, बुद्ध धर्म में दस सील के बारे में पढ़ेंगे कि दस सील ये क्या होते, ठीक है। बुद्ध धर्म के दस सील क्या होते, इसके बारे में हम पढ़ेंगे कि बुद्ध धर्म में दस सील किस, कौन, किसको कहा जाता है, ठीक है। इसका स्टार्ट करते हैं। अहिंसा, अहिंसा। नंबर दूसरा सत्य, नंबर सी तीसरा असेत, इसका आता है चोरी ना करना। नंबर चौथा अपरिग्रह, किसी प्रकार की संपत्ति ना रखना, संपत्ति ना रखना। मद्यपान, नशा ना करना, ठीक है, नशा ना करना, ये भी बुद्ध धर्म में बताया गया है। छठवां है असमय भोजन ना करना, असमय भोजन ना करना, ठीक है। सातवां है सुखदाई बिस्तर पर ना सोना, ठीक है, आठ में धन संग्रह ना करना, ठीक है, स्त्री से दूर रहना। दस में नृत्य संगीत से दूर रहना, ठीक है, किससे? नृत्य संगीत से दूर रहना,
वो डालो वो डालो। जो डालो उठा लिया फटकार लीजिए भाई।
ठीक है। क्या है? अहिंसा, सत्य, अश्व, चोरी न करना, अपग्रह, संपत्ति न रखना, मद्यपान, किसी तरह का नशे न करना, असमय भोजन न करना, सुखदायी बिस्तर पर न सोना, धन संग्रह न करना, स्त्रियों से दूर रहना, संगीत से दूर रहना, ठीक है। ये दस सील के बारे में, ठीक है। ये किसने बताया? गौतम बुद्ध ने बताया कि दस सील के बारे में बताया है lucent में कि अहिंसा, सत्य और अहिंसा रहना, सत्य बोलना हमेशा, ठीक है, चोरी ना करना, अपरिग्रह, मद्यपान मतलब नशा ना करना, असमय भोजन ना करना, सुखदायी बिस्तर पर ना सोना, ठीक है, धन संग्रह ना करना, स्त्री से दूर रहना और नृत्य संगीत से दूर रहना, ठीक है। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। जो भी लोग हैं, जो भी लोग रहेगा उन लोगों को भी ऐड करा दीजिए, तो उसमें आपको lucent की ज़्यादा वो मिलेगी।